नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है वापस से हमारे इस चैनल पर ओनली Teaching पर। दोस्तों, इससे पहले वाले लेक्चर में हमने percentage का बेसिक कंसेप्ट समझा था और कुछ क्वेश्चंस भी इस पर बेस्ड हमने किए थे। तो उसी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए आज हम दूसरा लेक्चर कर रहे हैं percentage का, जिसमें कि अभी हम जानेंगे कि हम कैसे percentage को फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं और वापस से हम कैसे percentage को फ्रैक्शन बना सकते हैं, यानी कि हम दोनों का रिवर्स प्रोसेस जानने की कोशिश करेंगे। ये जानना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि आने वाले क्वेश्चंस में हम बहुत इस्तेमाल करने वाले हैं इन चीज़ों को। तो चलिए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और वीडियो पूरा देखिएगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, percentage, जैसे कि हमने इससे पहले वाले लेक्चर में बेसिक चीज़ समझ ली थी कि percentage का मतलब होता है कि कोई भी जो वैल्यू है वो सौ पर कितनी है। तो जैसे कि वापस से हम अगर एग्जांपल पे आएँ तो हम इसको समझते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे कि हमने वहाँ समझा था कि मान लीजिए मेरे एग्ज़ाम में सौ नंबर का पेपर है और मान लीजिए मेरे एग्ज़ाम में आए सत्तर नंबर किसी एग्ज़ाम में, तो अगर मैं यहाँ पे कंपेयर करने की कोशिश करूँ तो ये कहलाएगा सत्तर परसेंट, यानी कि सौ में से कितने, सत्तर। तो ये दिखा रही है वैल्यू पर हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड को इंग्लिश वर्ड इसका सेंट यूज़ होता है, यानी कि पर सेंट, पर हंड्रेड पर कोई वैल्यू कितनी है, तो ये कहलाती है percentage. ये हम यहाँ तक हम इन चीज़ों को पढ़ चुके थे। अब हम आइए बेसिक चीज़ समझने की कोशिश करते हैं कि किसी भी percentage वैल्यू को हम कैसे फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मैं आपको लिख कर दूँ ट्वेंटी परसेंट, तो ये ट्वेंटी परसेंट है, लेकिन हमें अगर इसकी फ्रैक्शन बनानी हो, इसको फ्रैक्शन में चेंज करना हो, तो इसका तरीका होता है बीस। अब इस percentage की जगह आप लिख दीजिए बटे में सौ और फिर इसको सॉल्व कर दीजिए, यानी कि एक बटे पाँच। एक बटे पाँच जो है इसकी क्या है, फ्रैक्शन है। इसी तरीके से कुछ और वैल्यूज़ भी हम लेकर देखते हैं कि इसकी फ्रैक्शन क्या बनती है। ट्वेंटी फाइव परसेंट, अगर मैं इस पूछूँ कि इसकी फ्रैक्शन बताइए आप, तो आप कैसे बताएंगे? ट्वेंटी फाइव ऊपर नीचे लिखेंगे और नीचे हंड्रेड। अब आप जब सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो जाएगा ये, तो जो हमारा आंसर आएगा ये आएगा वन अपॉन फोर। इसी तरीके से हम और भी वैल्यूज़ ले सकते हैं।
जैसे कि हम लें अगर फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट की अगर फ्रैक्शन बनानी हो तो फिफ्टी ऊपर और नीचे हंड्रेड। जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन में टू। तो यहाँ पे ये बेसिक चीज़ है जो हमें समझने की कोशिश करनी है कि कैसे हम percentage वैल्यू को फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। तो आपने ये चीज़ समझी। अब हम इसका रिवर्स भी जानने की कोशिश करते हैं कि अगर हमें फ्रैक्शन दे रखी हो तो उसका हमें percentage कैसे निकालना है। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं आपको दूँ थ्री अपॉन में फोर और मैं पूछूँ कि ये percentage में बताइए क्या वैल्यू है, तो इसका सिंपल सा तरीका होता है आप इसको मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दीजिए। आप इसको मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे, डिवाइड होगा फोर से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई किया सेवेंटी फाइव परसेंट, यानी कि थ्री बाई फोर का मतलब हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट। इसी तरीके से हम कुछ और एग्जाम्पल भी लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं आपसे बोलूँ टू अपॉन में फाइव, इसको आप चेंज करिए percentage में, तो percentage में चेंज करने के लिए सबसे आसान तरीका आप इसको कर दीजिए मल्टीप्लाई हंड्रेड। जब आप मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, और ट्वेंटी को जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी परसेंट। तो इस तरीके से हम percentage को फ्रैक्शन में और फ्रैक्शन को percentage में चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों आप सभी को कुछ वैल्यूज़ हैं वो आप समझ लीजिए याद रखनी पड़ेंगी, या जब आप प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन की बार-बार तो वैल्यूज़ आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगी। तो कुछ वैल्यूज़ है जो मैं आपको दिखा देता हूँ, इन वैल्यूज़ को आपको याद रखनी है क्योंकि आने वाले क्वेश्चंस में ये बहुत इस्तेमाल होंगी। हम बार-बार हर एक वैल्यू की percentage निकालना या हर एक percentage वैल्यू को फ्रैक्शन में चेंज करना थोड़ा सा ये टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है। तो अपने टाइम को बचाने के लिए हम कोशिश करेंगे कि ये वैल्यूज़ हमको याद हो जाए। तो हम शुरुआत करते हैं। पहली वैल्यूज़ आप यहाँ दे, देख सकते हैं, जैसे कि one upon two, one upon two की अगर हम percentage निकालें तो फिफ्टी परसेंट। इसी को आप रिवर्स में भी याद कर सकते हैं कि अगर कोई बोले फिफ्टी परसेंट उसकी फ्रैक्शन बनाओ तो one upon two, one upon three इसकी अगर हम percentage निकालें तो thirty three is to one upon three percent. अब आप पूछेंगे कैसे हुआ, तो अभी मैंने बताया था कि फ्रैक्शन को अगर आपको percentage में चेंज करना है तो आप क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दीजिए, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दीजिए तो ये चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये percentage बनेगा। अगर मैं पूछूं thirty three is to one upon three percent की फ्रैक्शन बताइए तो आप इसका रिवर्स इस तरीके से याद कर सकते हैं वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो सेम इसी तरीके से वन अपॉन फोर की twenty five percent, one upon five twenty percent, one upon six sixteen is to two by three percent, one upon seven fourteen is to two by seven percent, one upon eight twelve is to one by two percent, one upon nine eleven is to one upon nine percent, one upon ten ten percent, one upon eleven nine is to one upon eleven percent, one upon twelve eight is to one upon three percent, one upon thirteen seven is to nine upon thirteen percent, one upon fourteen seven is to One upon seven percent, one upon fifteen six is to two upon three percent, one upon sixteen six is to one upon four percent, one upon seventeen five is to fifteen upon seventeen percent, one upon eighteen five is to five upon nine percent, one upon nineteen five is to five upon nineteen percent, one upon twenty five percent and one upon twenty four four is to one upon six percent. तो ये कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि आपको याद करनी है या आप प्रैक्टिस करेंगे आगे बहुत सारे क्वेश्चंस तो भी ये वैल्यू ऑटोमेटिक याद आपको हो जाएगी। कहने का मतलब ये है कि ये कुछ वैल्यूज़ हैं जो कि आपको एग्जाम में बार-बार percentage के क्वेश्चन में देखने को मिलेंगी और इन वैल्यूज़ को अगर आप एक बार ठीक से देख लेते हैं, याद कर लेते हैं तो आपके लिए क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाएगा, आपका काफ़ी समय एग्जाम में बच सकता है। तो कुछ बेसिक चीज़ें अभी तक हमने जानी, अब आइए हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं आगे। देखिए पहला क्वेश्चन हम जो आज सॉल्व करने जा रहे हैं वो है two numbers are seventy percent and fifty percent less than a third number, what percent is the first number of the second. Hindi में अगर हम इस क्वेश्चन को बताऊं तो ये कह रहा है कि दो नंबर है, पहला नंबर और जो दूसरा नंबर है वो तीसरे नंबर से सत्तर प्रतिशत और पचास प्रतिशत कम है, तो बताइए जो पहला नंबर है वो दूसरे नंबर के कितना प्रतिशत है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का जो तरीका है, मान लीजिए पहला नंबर, दूसरा नंबर और जो तीसरा नंबर है, तो हम तीसरा नंबर अगर हम हंड्रेड मान लें कि मान लीजिए तीसरा नंबर जो है वो हंड्रेड है, तो क्या कह रहा है, two numbers are seventy percent and fifty percent less than. तो अगर पहला नंबर सेवेंटी परसेंट लेस है, यानी कि हंड्रेड परसेंट अगर मैं इस नंबर को मानूं और तीसरा फर्स्ट नंबर सेवेंटी परसेंट इससे कम है, तो इसका मतलब फर्स्ट नंबर क्या हुआ तीस। इसी तरीके से दूसरा नंबर अगर मैं देखूं वो कह रहा है फिफ्टी परसेंट कम है तीसरे नंबर से, तो दूसरा नंबर क्या हुआ फिफ्टी परसेंट ही तो हुआ भाई, आधा कम है तो आधा ही तो बचा इसका मतलब। तो अब क्या कह रहा है, what percent is the first number of the second, of the second, यानी कि ये जो फर्स्ट नंबर है ये इस सेकेंड नंबर का कितना परसेंट है। कंपैरिजन हम किससे कर रहे हैं, सेकेंड नंबर से कर रहे हैं, तो हम इसको रख देंगे नीचे और किसको कंपेयर करवा रहे हैं, फर्स्ट नंबर को, यानी कि इसको हम रख देंगे ऊपर। सॉल्व करेंगे, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, यानी कि तीन बटे पाँच। अब हमें इसे percentage में बताना है, तो अभी हमने तरीका देखा फ्रैक्शन को percentage में चेंज करने का तरीका है मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा आपका आंसर सिक्सटी परसेंट। ठीक है, तो सिक्सटी परसेंट जो है फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर का सिक्सटी परसेंट है। तो ये हो गया पहला क्वेश्चन।
Second question, if two numbers are respectively seven sorry thirty percent and forty percent more than a third number, what percent is the first of the second. ये क्वेश्चन मोर और लेस फर्स्ट इससे प्रीवियस क्वेश्चन की तरह ही है, बट थोड़ा सा फर्क ये है कि यहाँ पे कह रहा है मोर देन है। इससे प्रीवियस क्वेश्चन में हमने देखा वो लेस देन था और ये मोर देन है, यानी कि ज़्यादा है। हिंदी में मैं इस, इस क्वेश्चन को एक बार समझा देता हूँ। कह रहा है कि दो नंबर है जो कि तीसरे नंबर से क्रमशः तीस प्रतिशत और चालीस प्रतिशत ज़्यादा है, तो बताइए पहला नंबर दूसरे का कितना प्रतिशत है। तो अप्रोच हमारी सेम पहले जैसी ही रहने वाली है, बस थोड़ा सा डाटा यहाँ पर चेंज होने वाला है। कैसे, मान लीजिए फर्स्ट नंबर, सेकंड नंबर और जो हमारा थर्ड नंबर है। थर्ड नंबर अगर मैं हंड्रेड मान लूँ तो यहाँ से फर्स्ट नंबर क्योंकि थर्टी परसेंट ज़्यादा है, हंड्रेड का थर्टी परसेंट थर्टी होगा, तो हंड्रेड प्लस थर्टी कर दो आप, वन थर्टी हो जाएगा हमारा first number. Second forty percent more है, फोर्टी परसेंट मोर होने का मतलब क्या हुआ, अगर ये हंड्रेड है तो फोर्टी परसेंट मतलब फोर्टी ज़्यादा है, फोर्टी ज़्यादा होने का मतलब सेकंड जो नंबर है वो वन फोर्टी है। अब कह रहा है what percent is the first of the second, यानी कि जो पहला नंबर है वो दूसरे का कितना प्रतिशत है। तो यानी कि हम इससे कंपेयर कर रहे हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी नीचे, और कंपैरिजन किसे कर रहे हैं, फर्स्ट नंबर को, तो ये आ जाएगा यहाँ पे। अब आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा तेरह बटे चौदह। अब हमें क्या करना है, हमें percentage में चेंज करना है। तो एक तो तरीका हो गया आप मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दीजिए, थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो जाएगा। तो आप एक तो यहाँ से भी निकाल सकते हैं, या मैं एक दूसरा अप्रोच भी आपको बता सकता हूँ कि अगर आप मल्टीप्लाई हंड्रेड नहीं करना चाहते तो एक बार हम अपने इस डाटा पर आते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ वन अपॉन फोर्टीन की वैल्यू क्या है, सात सही एक बटे सात परसेंट, यानी कि seven is to one upon seven percent. तो आइए एक बार हम इसको यहाँ पर लेने की कोशिश करते हैं। देखिए वन अपॉन फोर्टीन की वैल्यू क्या होती है, seven is to one upon seven percent, no doubt. अभी हमने देखा one is to one upon seven percent जो होती है ये वन अपॉन फोर्टीन की वैल्यू होती है। हमें पता लगाना है कि भाई थर्टीन अपॉन फोर्टीन की वैल्यू क्या होगी, यानी कि अगर हम इसको percentage में करेंगे तो क्या आंसर आएगा। एक तरीका मैंने आपको बता दिया, आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, लेकिन अगर आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करना चाहते तो आप देखिए आपको वन अपॉन फोर्टीन की वैल्यू याद है। अब आप सोचेंगे कि मैंने वन अपॉन फोर्टीन ही क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे बेस में फोर्टीन है, इसलिए मैंने वहाँ से <coughs> सॉरी इसलिए मैंने वहाँ से वन अपॉन फोर्टीन उठाया, क्योंकि यहाँ का यहाँ पे बेस फोर्टीन है, फोर्टीन फोर्टीन सेम हो गया।
तो thirteen upon thirteen upon fourteen की अगर हमें वैल्यू निकालनी है तो आप एक चीज़ नोटिस करिए कि अगर मैं वन अपॉन फोर्टीन को थर्टीन से मल्टीप्लाई करा दूँ तो ये वापस से थर्टीन अपॉन फोर्टीन तो बन जाएगा। तो अगर आप यहाँ पे थर्टीन से मल्टीप्लाई करा रहे हैं तो आप इस पूरी वैल्यू को भी थर्टीन से भी मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल सकते हैं। लेकिन थर्टीन अपॉन थर्टीन से मल्टीप्लाई करने का क्या तरीका होगा, इसको हम एक बार देख लेते हैं। तो सात सही एक बटे सात परसेंट ये वैल्यू है, इसको हमें किससे मल्टीप्लाई कराना है? थर्टीन से मल्टीप्लाई कराना है। तो थर्टीन से मल्टीप्लाई करने का तरीका है कि पहले तो आप इसको कराइए, इसको अलग मल्टीप्लाई करा दीजिए थर्टीन से, नाइन्टी वन आ जाएगा। उसके बाद जो ये नंबर बच गया वन अपॉन सेवन, इसको आप अलग मल्टीप्लाई करा दीजिए थर्टीन से। तो जब आप इसको थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा थर्टीन अपॉन में सेवन। अच्छा, अब आप एक चीज़ ध्यान दीजिए कि ऊपर बड़ी वैल्यू है, नीचे छोटी वैल्यू है, जबकि जब भी हम फ्रैक्शन लिखते हैं तो ऊपर हमेशा छोटी वैल्यू होती है, नीचे बड़ी वैल्यू होती है। ऐसी सिचुएशन में क्या करना होता है हमें कि इस वैल्यू को चेंज करना पड़ता है, यानी कि इसको हम चेंज करेंगे मिक्स्ड फ्रैक्शन में। कैसे चेंज करते हैं आइए हम देख लेते हैं। थर्टीन डिवाइडेड बाय आप सेवन कर दीजिए, तो जब आप सेवन से डिवाइड कर रहे होंगे तो सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर कितना आया सिक्स, यानी कि ये वाली जो वैल्यू है ये आ जाएगी बीच में और रिमाइंडर ऊपर आ जाएगा और ये आ जाएगा सात नीचे, जो कि डिवाइजर था। तो यानी कि इस पूरी वैल्यू को हम इस तरीके से लिख सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि जब हमने वन अपॉन सेवन को मल्टीप्लाई कराया थर्टीन से तो फाइनल हमारा क्या आया one is to six upon seven, और यहाँ पे जब हमने सेवन को मल्टीप्लाई किया थर्टीन से तो आप यहाँ पे आया नाइन्टी वन। अब आप क्या करेंगे कि जो ये वाला नंबर है कंप्लीट, इसको आप इसमें ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन्टी टू। ठीक है, तो यहाँ से आप जो हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो हो जाएगा ninety two is to six by seven percent. तो इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं इस अप्रोच के साथ। तो अभी हमने कुछ दो क्वेश्चंस को हमने पढ़ा, दोनों टाइप्स को पढ़ा, जिसमें कि हमने देखा कि कैसे अगर दो percentage वैल्यू आपको दे रखी है और तीसरे से कंपेयर करा रखी है तो हम कैसे लेस देन या मोर देन करके उन वैल्यूज़ को फाइंड कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन क्वेश्चंस के हम कुछ टाइप्स हैं जिनको हम करने की कोशिश कर रहे हैं और मोर और लेस एग्जाम में जब क्वेश्चन आते हैं तो इन्हीं टाइप्स पर बेस्ड आ रहे हैं। तो अभी हमने दो क्वेश्चन, दो टाइप्स देखे percentage से रिलेटेड क्वेश्चंस के दो टाइप। आने वाली वीडियो में हम और भी कंप्लीट करेंगे, percentage का हम पूरा टॉपिक करने जा रहे हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही है। अगर वीडियो अगर पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिएगा। मिलेंगे हम आ, आगे आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।